हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel JP research centre lipitand पर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 9th के सब्जेक्ट साइंस का VVI MCQ, जो आप लोग के बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो 2023 में पूछे जा सकने वाले हैं। तो साइंस का आज हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ देखेंगे, जो आपके एग्जाम के लिए दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोग का एग्जाम जो फर्स्ट टर्म होने वाला 2023 में होगा, जो मार्च अप्रैल में हो सकता है, है ना। तो देखिए, चलिए हम लोग देखते हैं पहला क्वेश्चन की तरफ। देखिए, पहला क्वेश्चन का है कि निम्न में कौन सदिश नहीं है, सदिश राशि कौन नहीं है। तो इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा चाल, क्योंकि विस्थापन तो इसमें दिशा के साथ होती है। सदिश का मतलब क्या होता है, दिशा के साथ। तो विस्थापन तो क्या है, सदिश राशि है, है कि नहीं। उसके बाद भार भी तो सदिश राशि है, बोला है त्वरण भी तो सदिश राशि है, तो कौन नहीं है, चाल, क्योंकि चाल में कोई दिशा नहीं होती है। आप लोग को इस वीडियो में आप लोग को 40 क्वेश्चन करवाएंगे जो VVI है ना। तो चलिए फटाफट हम लोग शुरू करते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन। वृत्तीय गति, गति के प्रकार में वृत्तीय गति भी आता है। तो वृत्तीय गति कौन होता है, जो गति की दिशा के लगातार बदलते रहती है, क्योंकि एक बार यहाँ गया, यहाँ गया, यहाँ गया, यहाँ गया, दिशा हमेशा बदला, पहले पूरब गया, पश्चिम, फिर उत्तर, फिर दक्षिण, इस तरह से दिशा बदलते गया, तो क्या हो गया, वृत्तीय गति हो गया। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसका तीसरा नंबर क्वेश्चन कि एक समान वृत्तीय में क्या होता है, चाल और वेग दोनों अचर होते हैं। क्या होता है, चाल और वेग क्या होते हैं, दोनों अचर होते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन। चौथा नंबर क्वेश्चन कहा गया है कि जड़त्व का गुण जो होता है ना, प्रत्येक वस्तु में होता है। क्या किसी भी वस्तु को यदि हम रखेंगे उसमें जड़त्व का गुण हमेशा लगेगा। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी गतिशील पिंड का संवेग व्यक्त किया जाता है, किसी गतिशील पिंड का संवेग है ना, किससे व्यक्त किया जाता है। तो आप लोग याद रखिएगा, संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुना वेग, द्रव्यमान गुना वेग, है ना। अब चलिए छठा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 1 किलोग्राम भार कितने न्यूटन के बराबर होता है? इसको याद रखिएगा 9.8 न्यूटन के बराबर होता है। 1 किलोग्राम भार जो होता है ना, 9.8 न्यूटन के बराबर होता है। अब चलिए देखते हैं सातवां नंबर क्वेश्चन कि सार्वत्रिक स्थिरांक जी, बड़ा जी है ना, एक होता है छोटा जी और एक होता है बड़ा जी। तो बड़ा जी, ये बड़ा जी क्या दर्शाता है कि वस्तु का जो किन्हीं दो वस्तुओं के किन्हीं नियत रहता है, है ना, दो वस्तुओं के लिए क्या होता है, हमेशा नियत होता है। तो बड़ा जी हमेशा दो वस्तुओं के लिए क्या होता है, नियत होता है, नियत होता है। अब चलिए देखते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन। कहा है कि किसी वस्तु का भार, किसी वस्तु का भार, किसी वस्तु का भार उस वस्तु के पदार्थ के गुरुत्व पर निर्भर करता है, है ना, उस वस्तु के पदार्थ पर निर्भर करता है वस्तु का भार। जैसे ये पृथ्वी है, अब इस पर कितना भार लग रहा है कि उस वस्तु पर निर्भर करेगा कि उस वस्तु बड़ा कितना है और कितना छोटा है, है ना। तो देखिए नौवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन का है कि कार्य जो बल एवं विस्थापन का गुणनफल है, कार्य क्या है, बल एवं विस्थापन का गुणनफल है। तो पूछ रहा है यह कौन सा राशि है, तो ऑप्शन दिया सदिश है, ना तो सदिश ना ही अदिश, तीसरा दिया है अदिश वो केवल संख्या। तो देखो आप याद रखो कि बल एवं विस्थापन तो ये दोनों क्या है, सदिश राशि है। तो क्या हो जाएगा इसका option number C correct answer हो जाएगा। अब चलिए हम लोग देखते हैं 10वां नंबर क्वेश्चन की तरफ।
10वां नंबर क्वेश्चन कहा गया है कि अगर किसी पिंड का वेग आधा कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्लास 9th वालों के लिए। अगर किसी वस्तु के पिंड का वेग आधा कर देंगे तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होता है, 1/4 हो जाती है। कितने चौथाई हो जाती है, 1/4। इसका ऑप्शन में 1/4 भी रहता है ना, 1/4 मतलब 1/4। अगला देखिए क्वेश्चन 11 नंबर, किसी वस्तु का संवेग को 3 गुना कर देंगे, किसको, संवेग को यदि हम 3 गुना कर दें तो उसकी गतिज ऊर्जा जो होगी, इसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, इसकी 9 गुनी हो जाएगी। यदि संवेग 3 गुना करेंगे तो इसका गतिज ऊर्जा क्या बढ़ जाएगा, इसका 9 गुनी बढ़ जाएगा। अब चलिए देखते हैं 12 नंबर क्वेश्चन की तरफ। बोल रहा है कि ध्वनि तरंगे होती है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, VVI question है कि ध्वनि तरंगे होती है तो ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती है। तरंगे दो प्रकार के होते हैं, अनुदैर्ध्य तरंगे और अनुप्रस्थ तरंगे, आप याद रखिएगा। तो ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनुदैर्ध्य तरंग में एक संपीड़न एवं बल सॉरी दाब, संपीड़न एवं बाद, देखते हैं 13 नंबर क्वेश्चन कि अनुदैर्ध्य तरंगे में एक संपीड़न एवं दाब यहाँ पर होता है, दाब वाले बेलन के बीच की दूरी होती है, तो इसका ऑप्शन याद रखिएगा लैम्बडा बटे 2 होता है। कितना होता है, लैम्बडा बटे 2। जो आपको इस तरह से दिख रहा है ना, इसको क्या बोलते हैं, लैम्बडा होता है और बटे 2। अब चलिए देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। अगला नंबर क्वेश्चन 14 नंबर क्वेश्चन है, बोल रहा है कि निम्नलिखित में कौन पदार्थ है। ये चैप्टर नंबर 1 से पूछा गया है, पूछा है कौन पदार्थ है। तो देखो गंध ये तो पदार्थ नहीं है, पदार्थ जिसको क्या होता है उसको ठोस, द्रव, गैस इस तरह से रूप में होता है। क्या ये ठंडा कोई पदार्थ है? नहीं। प्रेम भी कोई पदार्थ है? ये भी पदार्थ है? नहीं। तो इसका ठंडा पेय मतलब पीने वाला ये, तो ठंडा पेय मतलब क्या हो जाएगा, ये पदार्थ हो जाएगा। अब 15 नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित में द्रव में कौन निश्चित है। तो आप लोग याद कीजिए द्रव में कौन निश्चित होता है, आयतन निश्चित होता है, लेकिन आकार निश्चित नहीं होता है। क्यों? क्योंकि यह गिलास में कोई द्रव को भरेंगे तो यह गिलास के आकार ले लेगा और कटोरी में भरेंगे तो यह कटोरी के आकार ले लेगा, इसलिए द्रव का आकार निश्चित नहीं होता है। तो क्या निश्चित होता है, आयतन निश्चित होता है हमेशा, है ना। आप चलिए देखते हैं 16 नंबर क्वेश्चन, गैस का द्रव में परिवर्तन क्या कहलाता है। कोई भी गैस द्रव में यदि परिवर्तित होता है, है ना, द्रव में परिवर्तित होता है तो उसे क्या कहलाते हैं, संघनन। क्या कहलाता है, संघनन। जैसे बादल क्या है, गैस में है, यह क्या होता है, पानी में आ जाता है, क्या होता है, पानी में गिरने लगता है, तो यह क्या होता है, संघनन की क्रिया होती है। अब ये चलिए देखते हैं 17 नंबर क्वेश्चन। 17 नंबर क्वेश्चन कहा गया है कि निम्नांकित में कौन शुद्ध पदार्थ है, कौन शुद्ध पदार्थ है। कहा है दूध, रक्त, जल या मिश्र धातु। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल, क्योंकि दूध में भी पानी मिसा रहता है ना, तो रक्त में भी क्या होता है, हल्का फुल्का पानी का अंश होता है, तो जल आपका शुद्ध पदार्थ हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं 18 नंबर, निम्नांकित में कौन तत्व है। आप याद कीजिए हवा, हवा तो तत्व नहीं है। 1 से लेकर आप लोग को 20 तक बताए थे, अगर उसका वीडियो नहीं देखे हैं तो तत्वों के परमाणु संख्या के बारे में तो आप लोग देख लीजिएगा, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में नीचे डाल देंगे, है ना। तो चलिए देखते हैं, तो हवा तो होगा नहीं, पानी भी तो होगा नहीं, लवण भी तो होगा नहीं, तो क्या हो जाएगा आपका ऑक्सीजन, जो आपका और 8 नंबर में था ना इसका परमाणु संख्या, तो ऑक्सीजन क्या हो जाएगा आपका तत्व हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं 19वां नंबर क्वेश्चन। 19 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नांकित मिश्रणों में से विलयन की पहचान करें। विलयन की पहचान करें, विलयन किसे होता है ना। तो देखो मिट्टी ये तो विलयन नहीं है, कोयला भी विलयन नहीं है, वायु भी विलयन नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? समुद्री जल क्या है? विलयन है। समुद्री जल से हम लोग क्या करते हैं? नमक यानी NaCl का निर्माण करते हैं ना। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन 20 नंबर, जल के एक अणु में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का भार क्या होता है? तो इसको याद रखिएगा 1:8, क्योंकि हाइड्रोजन का क्या होता है परमाणु द्रव्यमान 1 और इसका जो होता है इसका संख्या कितना होता है? 8 होता है। इसका परमाणु संख्या 1 और इसका क्या होता है? परमाणु संख्या 8 ऑक्सीजन का, तो क्या हो जाएगा? 1:8। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखते हैं 21 नंबर क्वेश्चन का है 58.5 ग्राम NaCl किसके बराबर है, है ना। तो चलिए देखिए इसका सबसे पहले आणविक द्रव्यमान निकाल लेंगे हम लोग। सोडियम का निकालेंगे तो सोडियम का कितना होता है? 23 होता है इसका परमाणु द्रव्यमान। क्लोरीन का होता है 17.5, कितना होता है? 17.5। दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? 58.5, कितना हो जाएगा? 58.5। और ये जो आपको पहले 58.5 दिया गया था उसको रखना है नीचे 58.5, 1 पॉइंट 1 पॉइंट खत्म हो गया और 585 585 ये एक एक बार में खत्म हो गया, तो कितना निकला? 1। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? 1 मोल। ऑप्शन नंबर क्या है? डी में है। ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी गलत हो जाएगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22 को, मानक ताप एवं दाब STP पर किसी गैस के 1 मोल का आयतन कितना होता है? 1 मोल का आयतन तो 22.4 लीटर होता है इसका राइट आंसर, इसको याद रखिएगा 22.4 लीटर। अब चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें कहा गया कि कैनाल किरणें किसका किरण पुंज है? कैनाल किरणें जो है किसका किरण पुंज है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोटॉन का, है ना। याद रख लीजिएगा किसका? प्रोटॉन का। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी तत्व के परमाणु में 18 न्यूट्रॉन है, क्या है? 18 न्यूट्रॉन और 17 प्रोटॉन है, 17 प्रोटॉन है। तो तत्व का परमाणु द्रव्यमान ज्ञात करना है। आप याद कीजिए कि न्यूट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या जोड़ेंगे तो क्या निकलता है? परमाणु द्रव्यमान। तो इससे दोनों को जोड़िए तो कितना निकल जाएगा आपका? 35 निकल जाएगा। तो option number A correct answer हो जाएगा। आप चलिए देखते हैं 25, कैथोड किरणों में क्या उपस्थित रहते हैं? कैथोड किरणों में तो ये क्या होता है? इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। ऑप्शन क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इलेक्ट्रॉन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तारक काय में पाया जाता है। तारक काय को इंग्लिश बोलते हैं सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम। तो तारक काय में क्या पाया जाता है? कोशिका द्रव पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कोशिका द्रव। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आत्महत्या का थैला कहलाता है। ये कोशिका चैप्टर से पूछ रहा है कि आत्महत्या का थैला किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को, है ना। इसे परमाणु बम भी कहा जाता है, एटम बम भी कहा जाता है, है ना। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जल अपघटक एंजाइम होता है। तो आत्महत्या का थैली किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 26वां नंबर क्वेश्चन पूछा है कि किस प्रकार के ऊतकों की क्रियाशीलता के कारण पौधों में वार्षिक वलय बनते हैं। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा पार्श्वीय विभाज्य ऊतक।
कि ऊतकों की क्रियाशीलता के कारण पौधों में वार्षिक वलय, वार्षिक वलय का कहने का मतलब होता है उसकी मोटाई में क्या होता है, वृद्धि होता है। तो कौन वृद्धि करता है, पार्श्वीय ऊतक करता है, है कि नहीं। शीर्षस्थ ऊतक उसकी लंबाई में वृद्धि करता है, है ना। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 29वां नंबर, ट्रेकिडस पाए जाते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्रेकिडस कहाँ पाए जाते हैं, तो जाइलम में, है ना। जाइलम कहाँ पाए जाते हैं, पेड़ पौधों में। आपको याद होगा कि नीचे से जल तथा खनिज लवण पेड़ पौधों में कौन उठाता है, यहाँ पर जाइलम उठाता है। जैसे ये जल क्या है, ये सब जड़ता है, तो जाइलम क्या करता है, जड़ से होते हुए जल और खनिज लवण को पेड़ पौधे के पत्तियों तक पहुंचाता है। तो ट्रेकिडस कहाँ पाया जाता है, जाइलम। तो जाइलम का एक प्रकार है ट्रेकिडस, तो ट्रेकिडस जाइलम में पाया जाता है। Option number A correct answer हो जाएगा। आप देखते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन। तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किन कोशिकाओं की भित्ति, क्या लिखा है यहाँ पर देख ले सकते हैं, लिग्निन के कारण मोटी हो जाती है, किन कोशिकाओं की, तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, दृढ़ ऊतक के कारण। अब चलिए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 31 को। जंतु जगत को कोशिकाओं के विकास के आधार पर किन दो भागों में बांटा गया है, तो देखो प्रोटोजोआ एवं मेटोजोआ, इसको याद रखिएगा, प्रोटोजोआ और मेटोजोआ। अब देखते हैं 32वां नंबर क्वेश्चन, किस जंतु में उत्सर्जी अंग के रूप में ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती है, किस जंतु में, आप याद रखिएगा टेपवर्म, क्या हो जाएगा, टेपवर्म आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। अब देखते हैं 33 नंबर क्वेश्चन, इनमें कौन बहुकोशिकीय जीव है, बहुकोशिकीय मतलब बहुत सारे कोशिका, ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा स्पाइरोगायरा। यूग्लिना एक कोशिकीय जीव है, अमीबा भी एक कोशिकीय जीव है, क्लेमाइडोमेनस क्या भी, ये भी एक कोशिकीय जीव है। तो क्या हो जाएगा, बहुकोशिकीय जीव क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी स्पाइरोगायरा। अब देखते हैं 34 नंबर क्वेश्चन, एक दीर्घकालिक रोग कौन सा है, तो दीर्घकालिक मतलब सबसे लंबा रोग क्या होता है, मलेरिया होता है ना। सर्दी जुकाम तो 5-6 दिन 4 दिन के लिए होता है लेकिन छूट जाता है, मलेरिया बहुत ही लंबी होती है। तो दीर्घकालिक मतलब अधिक दिनों के लिए, है ना, अधिक समय के लिए क्या होता है, मलेरिया, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए हम लोग समझते हैं अगला क्वेश्चन कि रोगवाहक कीट का उदाहरण है, रोगवाहक, तो इसका ऑप्शन नंबर ड हो जाएगा, इनमें से सभी, क्योंकि मच्छर भी रोग का कारण है, मक्खी भी रोग का कारण है और तेलचट्टा भी रोग का कारण है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, है ना। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो 36वां नंबर क्वेश्चन का है कि वे प्राकृतिक पदार्थ जिनका उपयोग मनुष्य अपने जीवन यापन विकास के लिए करता है क्या कहलाता है, वह प्राकृतिक पदार्थ क्या कहलाता है, इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा प्राकृतिक संपदा। प्राकृतिक पदार्थों का यूज करता है तो क्या हो जाएगा, प्राकृतिक संपदा, है ना। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, अतिचारण का संबंध है, अतिचारण का संबंध क्या है, मृदा अपरदन से, क्योंकि मृदा अपरदन दिनों भी दिन बढ़ते जा रहा है, क्योंकि पेड़ पौधों की कटाई होते जा रही है, तो इससे क्या होता है, मृदा का अपरदन होता है। मृदा एक जगह से दूसरे जगह घसक के चले जाना क्या कहलाता है, मृदा अपरदन कहलाता है, है ना। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, कहा है कि किन गैसों के कारण अम्ल वर्षा होती है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, VVI question है। किन गैसों के कारण अम्ल वर्षा होती है, तो याद रखिएगा सल्फर डाइऑक्साइड SO2, है ना, सल्फर डाइऑक्साइड, इसको याद रखिएगा, है ना।
अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कि इथिलीन डाइब्रोमाइड यानी EDB क्या है। आप याद रखिए कि EDB क्या है, एक धूमक है। इथिलीन क्या है, एक धूमक है, है ना। अब चलिए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन है कि कंपोस्ट में नाइट्रोजन की प्रतिशतता क्या होती है। एक क्वेश्चन एक बार पूछा गया था, तो 0.5% होती है। कंपोस्ट में नाइट्रोजन की मात्रा कितना होती है, 0.5%। तो आप लोग को मोस्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो पूछा जाएगा आपको 2000 कितना में, 2022 सॉरी 2023 में पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा। तो 2023 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको चैप्टर वाइज यानी सेट वाइज आपको करा देंगे, क्लास 9th और क्लास 8th वाला और क्लास 10th वाला भी। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, है ना, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर क्लास 8th और क्लास 9th और क्लास 10th की धाकड़ से धाकड़ तरीके से तैयारी करवाई जाती है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।